Pharmacy कर लिए तो ज़िंदगी झंड, जॉब नहीं मिलेगी। डी फार्मा या बी फार्मा करने के बाद लोग भटकते हैं, कोई भी फ्यूचर नहीं है उनका। अगर जॉब की बात करें तो बहुत मुश्किल से आठ दस हज़ार रुपये की जॉब मिलना भी मुश्किल होती है एक Pharmacist को। तो क्या वाकई में अगर आप Pharmacy कर रहे हैं या फिर करने की प्लान बना रहे हैं तो आपका फ्यूचर बिल्कुल अनसेफ है। आठ दस हज़ार रुपये की जॉब मिलना आपको मुश्किल हो जाएगी, आपकी ज़िंदगी झंड हो जाएगी। इस टाइप का कुछ है कि सिर्फ एक कहावत है? करेंगे आज के इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल चर्चा। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करें Pharmacy की, तो जो एक Pharmacist होता है वो क्या है, क्या पढ़ना होता है, उसका क्या भूमिका है, क्या ज़रूरत है, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम समझाएंगे। और साथ में ये ज़रूर आपको बताएंगे कि Pharmacy अगर आप कर रहे हैं या फिर करने की प्लान बना रहे हैं तो आपका फ्यूचर क्या होगा। तो दोस्तों नॉर्मली अगर हम बात करें तो एक इंसान को जीवित रहने के लिए क्या चाहिए? नॉर्मली आप कहोगे भाई खाना चाहिए, मेडिसिन चाहिए, क्योंकि अभी कहीं ना कहीं हेल्थ इशू तो होता ही होता है। तो हमें रहने के लिए घर चाहिए, यानी रोटी कपड़ा मकान, और हमें मेडिसिन की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये जो मेडिसिन है ये बनाता कौन है? तो अगर आप डी फार्मा या बी फार्मा या एम फार्मा कर रहे हो तो आप बनोगे एक Pharmacist, और जो मेडिसिन बनाता है वो एक Pharmacist बनाता है। तो नॉर्मली यहीं पे अगर आप ऐसे देखोगे कि डी फार्मा या बी फार्मा या फिर एक Pharmacist हो तो आपकी ज़िंदगी झंड है। तो भाई अगर एक Pharmacist की ज़िंदगी झंड है, Pharmacist का कोई भी इम्पोर्टेंस नहीं है, तो ये दवाएँ कौन बनाएगा, इंसान जीवित कैसे रहेगा? तो इसकी बहुत ज़रूरत है। नॉर्मली अगर हम बात करें तो Pharmacist की बहुत ज़रूरत है, लेकिन आठ दस हज़ार रुपये की जॉब मिलना भी मुश्किल हो जाती है। ये क्यों? तो भाई इसके लिए ज़िम्मेदार कहीं ना कहीं बहुत से लोग हो सकते हैं, लेकिन अगर डायरेक्टली बात किया जाए तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट है। क्योंकि ये जो झोला छाप या कहीं रोड पे आप कोई कॉलेज देख रहे हो जहाँ पे कोई लैब नहीं है, कोई ढंग के एजुकेटर नहीं है, कोई ढंग के टीचर नहीं है, और वहाँ से लोग जो Pharmacy करते हैं, जो Pharmacist बनते हैं, उनकी जॉब लगना बहुत ही मुश्किल हो जाती है। क्योंकि ये चीज़ें लोगों को समझ नहीं आता है कि जॉब आपके स्किल पे मिलता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपके पास बहुत ही ज़्यादा डिग्री या सर्टिफिकेट या डिप्लोमा आप रख लिए हो मोटा सा, ठीक, लेकिन अगर आप में कोई भी स्किल नहीं है, आप जहां भी काम करने जा रहे हो आप वहां कुछ भी वैल्यू प्रोवाइड नहीं कर रहे हो, आप में कोई स्किल नहीं है, तो आपको जॉब नहीं मिल सकती है राइट now. तो ये चीज़ें हम इंडियन को कब समझ में आएगा, हमारी गवर्नमेंट को कब समझ में आएगा, इसकी मुझे कोई भी आइडिया नहीं है। थोड़ा बहुत कुछ कुछ कभी कभी आपको देखने को मिलता होगा कि एजुकेशन रेगुलेशन में कुछ कुछ बदलाव हुआ है, कुछ कुछ चेंजेस हुए हैं, तो ये एक मेजर कारण है जो कि ये ज़िंदगी झंड हो जाएगी। इंजीनियरिंग में आप नॉर्मली ऐसा सुनोगे कि बेटा इंजीनियरिंग कर लिए तो ज़िंदगी झंड हो जाएगी, Pharmacy में भी आपको सुनने को मिलता होगा। इसी प्रकार से बहुत से जिस भी फील्ड में आप जाइए, अभी के टाइम पे क्या है भाई, गवर्नमेंट क्या ये सब चल रहा है, बहुत ही अभी मतलब इस तरह से आप समझ सकते हैं कि इंटरनेट वगैरह भी काट दिया गया है, नॉर्मली आपको पता है क्या चल रहा है। तो नॉर्मली कोई गवर्नमेंट जॉब की भी प्रिपरेशन कर रहा है, B A B S C B com कर रहा है, उसकी भी ज़िंदगी झंड है भाई।
तो नॉर्मली अगर इस तरह से आप बात करोगे, उस पॉइंट को देखोगे तो वहाँ पे सभी की ज़िंदगी झंड है। नहीं बोलते हैं ज़िंदगी झंड है फिर भी घमंड है, जस्ट लाइक इस तरह से कुछ। लेकिन नॉर्मली अगर बात किया जाए तो Pharmacy एक बहुत ही बेहतरीन प्रोफेशन है। इसमें अगर आप आते हो, एडमिशन लेते हो डी फार्मा या बी फार्मा के किसी भी कोर्स में, तो नॉर्मली मैं यहाँ पे डी फार्मा की बात करूँ तो लगभग पचहत्तर घंटे एक सब्जेक्ट को आपको टाइम देने होते हैं। फर्स्ट ईयर में अभी तो आपको पाँच सब्जेक्ट पढ़ने हैं, सेकेंड ईयर में आपको छः सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं। पहले के टाइम पर क्या था कि छः छः दोनों में होते थे और उसी प्रकार से पचहत्तर घंटे की प्रैक्टिकल होती है। लेकिन जब तक आप जो आपके बुक में कॉन्सेप्ट दिया हुआ है, जो सिलेबस दिया हुआ है, जो थ्योरी है, जो प्रैक्टिकल है, उसे करोगे, उसे करवाएंगे आपके टीचर, तभी तो होगा। इसके लिए एक लेवल होना चाहिए कि एक एंट्रेंस एग्जाम है, इस लेवल से नीचे के बच्चे को Pharmacy में एडमिशन नहीं दिया जा सकता है। और जो भी कॉलेजेस है उसका प्रॉपर मंथ बाय मंथ अच्छे से चेकअप हो कि ठीक है कॉलेज में सब चीज़ें ठीक ठाक है या नहीं है। नॉर्मली ऐसे देखा जाए तो डी फार्मा एक ऐसा सब्जेक्ट कोर्स है या फिर बी फार्मा एक ऐसा कोर्स है Pharmacy का कि यहाँ पे जब तक आप प्रैक्टिकल नहीं करोगे आपको कुछ नॉलेज हो ही नहीं सकता। और अभी के टाइम पे क्या होता है कि नॉर्मली हम तो Udit Pharmacy एप्लीकेशन अपना चलाते हैं, आप सभी को पता है, जहाँ पे ऑनलाइन लेक्चर प्रोवाइड करते हैं डी फार्म फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के। स्टूडेंट का कॉल आता है कि हमें थ्योरी के लिए कुछ कंटेंट दीजिए ताकि, सॉरी प्रैक्टिकल के लिए कुछ कंटेंट दीजिए, कुछ क्वेश्चन दीजिए ताकि हम लिख सकें और अपनी फाइल में बना करके जमा कर सकें। तो नॉर्मली लोगों के कॉलेज में नहीं तो प्रैक्टिकल की सुविधाएं हैं और नहीं तो प्रैक्टिकल रूम है। अभी चेक हुआ था जब जांच हो रहा था तो कुछ कुछ वैसा भी था कि कॉलेज है ही नहीं, नॉर्मली घर है और घर के नाम पे ही कहीं ना कहीं अप्रूवल मिल गया है Pharmacy काउंसिल ऑफ इंडिया से, और वहाँ पे Pharmacy के कोर्स कराए जा रहे हैं, डी फार्मा बी फार्मा जैसे कोर्स नॉर्मली चल रहा है। बहुत सी सीट भी कम कर दी गई थी, झारखंड वगैरह में बहुत हाईलाइट हुआ था न्यूज़। तो इस तरह से चीज़ें हैं। तो उन लोगों की ज़िंदगी झंडा है जो ऐसे कॉलेज से कर रहे हैं जिस कॉलेज का कोई भी कहीं ना कहीं नहीं तो ढंग का इंफ्रास्ट्रक्चर है, नहीं तो ढंग के वहाँ के फैकल्टी हैं, कुछ भी नहीं है उस कॉलेज का। नॉर्मली अगर ऐसे आप सर्टिफिकेट के लिए सिर्फ कर रहे हो तो भाई ज़िंदगी झंड बिल्कुल है। अगर वहीं पे कुछ लोग होते हैं कि सर्टिफिकेट के लिए करते हैं, लेकिन सर्टिफिकेट के लिए करने के बाद तुरंत अपना मेडिकल स्टोर डाल लेते हैं, फिर पहले से मेडिकल स्टोर चल रहा है तो थोड़ा सा उनकी लाइफ सेट हो जाती है। तो नॉर्मली देखा जाए रेशियो तो वैसे कॉलेज की ज़्यादा रेशियो है जहां से आप करके अगर Pharmacy कंप्लीट करते हो तो कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी कुछ उसी टाइप की होगी कि भाई दस बारह हज़ार रुपये के जॉब मिलना मुश्किल हो जाएगी। लेकिन अगर आप में स्किल है मेरे भाई, तो ये चीज़ें मैं बिल्कुल आपको हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस के साथ करता हूँ कि अगर आप में स्किल है और आप एक Pharmacist हो तो बहुत बड़ी स्कोप है इंडिया में, और इसी के साथ साथ इंडिया के बाहर भी आप जाते हो तो बहुत बड़ा स्कोप है फार्मास्यूटिकल साइंस का।
Pharmacy इंडस्ट्री का, Pharmacy फील्ड का। तो इस बात को आप समझो और एक बेस्ट कॉलेज का सिलेक्शन करो, थोड़ा सा टाइम दो। और इस तरह के अरे गोरे कॉलेज में जहाँ पे नहीं तो लैब है, नहीं तो टीचर को कुछ पता है, अगर वहाँ से आप करोगे Pharmacy तो भाई नॉर्मली अगर देखा जाए तो आपकी ज़िंदगी कुछ उसी टाइप की होने वाली है। जस्ट लाइक कि इंजीनियरिंग कर लिया नॉर्मल से कॉलेज से या Pharmacy कर लिया नॉर्मल से कॉलेज से। तो ये सभी के लिए है, चाहे आप कोर्स करो या ना करो, आपके लिए सेम बराबर होने वाला है। तो शायद इस वीडियो में मैं जो कुछ भी आपको बताया हूँ आपको अच्छे समझ में आया होगा कि क्या है क्या नहीं है और Pharmacy में आप क्या पढ़ते हो क्या नहीं पढ़ते हो, क्या चीज़ें हैं। अगर आपको कंप्लीट जानकारी चाहिए तो Udit Pharmacy यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। यहाँ पे आपको Pharmacy से रिलेटेड और ख़ासतौर से डी फार्मा से रिलेटेड काफ़ी यूजफुल और महत्वपूर्ण जानकारी हम देते रहते हैं। और टाइम टाइम पे यहाँ पे जो भी अपडेट होता है, जो भी न्यूज़ चाहिए और जो भी कुछ फ्यूचर हो सकता है, जो भी कुछ जॉब वगैरह होते हैं, सभी चीज़ आपको अब बताया जाता है। तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो सब्सक्राइब करके जो बेल नोटिफिकेशन दिख रहा होगा उसको ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि आपको जो भी वीडियोज अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन टाइम पे मिल पाए। I hope friends कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, सभी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होगी कि ज़िंदगी किस तरह से आपकी चलने वाली है अगर आप एक Pharmacy का कोर्स में एडमिशन ले रहे हो तो।